सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में हरियाणा में पंचायत चुनाव हुए थे। तब सरपंच का डायरेक्ट इलेक्शन नहीं हुआ करता था। जब पंच जो होते थे, जो मेंबर चुने जाते थे, वही सरपंच का, जो कि एक दूसरे के विपरीत हैं। इसके क्योंकि हरियाणा में आठ प्रतिशत के अनुसार केवल छः ही ज़िले हैं जहाँ दो दो सीटें आरक्षण के लिए निकलती हैं, अन्यथा अठारह जिलों में केवल एक सीट की आरक्षण होना ही बनता है। याचिका के अनुसार पंचायती राज अधिनियम में नया संशोधन किया गया है और पिछड़े वर्गों के आरक्षण के लिए नए प्रावधान किए गए थे, इसलिए उन्होंने ये याचिका हाईकोर्ट में लगा रखी है। प्रदेश में छठा पंचायत चुनाव होगा। बता दें कि इस बार प्रदेश में छठा पंचायत चुनाव होगा। 2016 में पांचवा पंचायत चुनाव हुआ था। अब 2021 में हरियाणा की 22 जिला परिषदों, 142 ब्लॉक समितियों और 6205 पंचायतों के पंच सरपंचों के लिए छठे पंचायत चुनाव होने वाले हैं। जिला परिषदों के 416 सदस्य, ब्लॉक समितियों के 3200 सदस्य और 6205 सरपंचों के लिए चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए होंगे, जबकि बासठ हज़ार चार सौ छियासठ पंचों के लिए मतदान बैलेट पेपर के जरिए होगा। हरियाणा में पंचायत चुनाव का पूरा इतिहास अगर हम आपको बताएं तो आपको जानकर हैरानी होगी कि जब से हरियाणा का गठन हुआ है तब से प्रदेश में केवल पाँच बार ही पंचायत चुनाव हुए हैं। छप्पन साल बाद अब छठा पंचायत चुनाव होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको बता दें कि उन्नीस सौ चौरानवे में प्रदेश में पंजाब ग्राम पंचायत एक्ट के अनुसार उन्नीस सौ बावन और पंजाब पंजाब पंचायत समिति एक्ट उन्नीस सौ इकसठ लागू था। उन्नीस सौ चौरानवे में इन दोनों एक्ट को मिलाकर हरियाणा पंचायती राज एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे लागू हुआ। इसके आधार पर यह पहला पंचायत चुनाव दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। तब से यह अब छठा आम चुनाव है। जब हरियाणा पंचायत चुनाव हुआ तब 16 जिला परिषद, 110 पंचायत समिति और पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठावन पंचायतें थी। 60 से 80 के दशक में पंचायती राज व्यवस्था में सुधार के कई पड़ाव रहे। इस दौरान Balwant Rai Mehta committee, L M Singhvi, the Sarkaria committee commission, V N Gadgil committee ने कई सुझाव दिए। तब 7 दिसंबर 1990 को लोकसभा में तिहत्तरवां संविधान संशोधन प्रस्ताव आया। लोकसभा भंग होने से यह मामला दो साल अटका रहा। अगली लोकसभा में 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को प्रस्ताव पास हुआ और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से संशोधन प्रभाव में आया। इससे ग्राम पंचायत इससे ग्राम पंचायत संविधान का अंग बन गई। तब विभिन्न राज्यों में पंचायती राज सुधार लागू हुए। त्रिस्तरीय ढांचा ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद का गठन हुआ। अनुसूचित जाति जनजाति के साथ ही महिलाओं के लिए एक तिहाई पद आरक्षित हुए। उस वक्त पंच जो हैं वो सरपंच को चुनते थे। पहली पंचायत में था दो साल का कार्यकाल। पंजाब ग्राम पंचायत एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत सबसे छोटी सरकार का कार्यकाल तीन साल था। पंच मिलकर सरपंच का चुनाव करते थे और अविश्वास प्रस्ताव लाकर पद से हटा सकते थे।
पंचायत में एस सी एस टी वर्ग से एक पंच चुना जाना ज़रूरी था। तब महिलाओं के लिए कोटा नहीं था और आचार संहिता नहीं होती थी। प्रशासन तीन से चार शिक्षकों की टीम बनाकर गाँव में चुनाव कराने के लिए भेजते थे और कोई वार्ड नहीं था जिसका, जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलते थे वही पंच बनते थे। कुछ गाँव में सभी पंच एक ही प्रभावशाली परिवार से चुनकर आ जाते थे। उन्नीस से सीधे चुनाव जाने लगा सरपंच का चुनाव। उन्नीस में पंजाब सरकार ने पंचायती राज एक्ट में संशोधन कर दिया। इसके तहत गाँव का मतदाता सीधे सरपंच का चुनाव कर सकता था। तब पंचायत का कार्यकाल तीन साल से बढ़ाकर पाँच साल कर दिया गया था। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इन पंचायती राज एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे लागू हो जाने के बाद फिर से सरपंचों का कार्यकाल पाँच साल। पहली बार शिक्षित पंचायतों को 2015 में कमान मिली थी, जब भाजपा की मनोहर साल मनोहर लाल सरकार ने पंचायती राज व्यवस्था में एक और बड़ा बदलाव करते हुए पंचायत चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के लिए शैक्षिक शैक्षणिक योग्यता भी निर्धारित कर दी थी। हरियाणा में ये पहला पंचायत चुनाव था जब प्रदेश के गाँवों की पूर्णतः शिक्षित पंचायतें मिली थी। अब की बार जो है पचास फ़ीसदी महिलाओं की हिस्सेदारी होगी, यानी 2021 के पंचायत चुनाव में सरकार ने पंचायत चुनाव में पचास फ़ीसद पद महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिए हैं। इसके साथ ही अनुसूचित जाति के लिए भी आठ फ़ीसद पद की भी निर्धारित किए हैं। इसी के साथ हम आपको हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़े हुए जितने भी ऐतिहासिक तथ्य थे वो आपको बता दिए हैं। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे और उम्मीद है आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों, नाते रिश्तेदारों के साथ भी इसे शेयर करें। इसकी पूरी डिटेल आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, जिसका लिंक हम आपको शेयर। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपका प्यार हमें मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।